आज के वीडियो में बात करेंगे पुरुष की एक पर्सनल प्रॉब्लम होती है, काफ़ी पुरुषों की होती है, Phimosis की प्रॉब्लम होती है। कई बार तो पुरुष को ये पता नहीं होता कि Phimosis आखिरकार क्या होता है। तो इस वीडियो में पहला तो मैं यही समझाऊंगा कि Phimosis आखिरकार होता क्या है। दूसरा हम पॉइंट पे बात करेंगे, यदि पुरुष को Phimosis का पता चल जाता है कि उसको Phimosis है, वो कैसे पता कर सकता है, क्योंकि पुरुष को कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलेंगी, उसके रिलेशनशिप के दौरान उसको प्रॉब्लम देखने को मिलेंगी, बहुत सी प्रॉब्लम वो झेलेगा, उसको हम एक एक डिस्कस करेंगे। तीसरा आप लोगों का कई बार क्वेश्चन रहता है कि सर Phimosis है मेरे, तो कुछ है जिससे मैं घरेलू इलाज कर सकूं, मेरे Phimosis को ठीक हो सके, क्योंकि वो शर्म आती है डॉक्टर को दिखाते हुए। तो मैं उस बारे में भी बात करूंगा कि आप इलाज ना करवाएं और घर पे इलाज करें तो उससे आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, और यदि आप हॉस्पिटल में इलाज कराते हैं तो उससे आपको क्या फ़र्क पड़ेगा, या आपका इसका ट्रीटमेंट ही ना कराएं, ना तो घर पे करें ना आप हॉस्पिटल में दिखाएं, तो उससे क्या-क्या जटिलताएं यानी कॉम्प्लिकेशन आपको लाइफ में देखने को मिलेंगी, वो पूरा डिस्कस मैं इस वीडियो में बात करूंगा। अब हम बात करते हैं कि Phimosis क्या होता है। देखो, हर आदमी का प्राइवेट पार्ट है और इसको समझ लीजिए ये प्राइवेट पार्ट है पुरुष का। अब इसके ऊपर एक टिप पे आप ये देखेंगे एक स्किन पाई जाती है, वो हर पुरुष के पाई जाती है, नॉर्मल है, ये स्किन पाई जाती है। पर ये नॉर्मल अवस्था में ये स्किन को हम पीछे करें तो पीछे चली जाती है और आगे वापस टिप के ऊपर से कवर कर लेती है। जैसे मैं अगर इसको पीछे करना चाहूँ तो ये स्किन क्या आती है, यहाँ पीछे हो जाती है। आप ये देखेंगे ये पीछे फोल्ड होती हुई चली जाती है, इस तरह से ये फोल्ड होती हुई चली जाती है। मैं गुब्बारे के माध्यम से आपको समझा रहा हूँ, यानी पूरी नहीं जाती, इतनी लगभग ये पीछे चली जाती है स्किन, यहाँ से चिपकी हुई नहीं रहती। ये दोनों गुब्बारे आपस में चिपके हुए नहीं रहते, तो जो टिप की स्किन है, है ना, चमड़ी है, और ये आपकी बाहर के ऊपर की चमड़ी है, दोनों चिपकी हुई नहीं होती। कई बार पुरुषों की चिपक जाती है या ये स्किन बहुत टाइट होती है, पीछे जाती ही नहीं है। पुरुष चाहता है उसको पीछे करना, वो पीछे नहीं जाती। नॉर्मल, बिल्कुल नॉर्मल आपका जो प्राइवेट पार्ट है बिल्कुल बैठा हुआ है, छोटा सा है, तब भी वो स्किन जाती नहीं है, वो Phimosis है और उसको बहुत तकलीफ होती है जब रिलेशनशिप बनाता है। क्योंकि क्या होता है, रिलेशनशिप बनाता है तो ये स्किन पीछे नहीं जाती, तो इसकी वजह से उसको जब ये भाई जब उत्तेजित अवस्था में आएगा तो इसकी साइज बढ़ जाएगी। अब वो कैसे बढ़ेगी आपको मैं दिखाऊं कि इस तरह से इसकी साइज बढ़ जाएगी, इस तरह से इस आपके प्राइवेट पार्ट की साइज बढ़ जाएगी। पर अब इस स्किन की वजह से ये पूरा फूल भी नहीं पा रहा, पूरा मोटा भी नहीं हो पा रहा, पूरी लंबाई भी नहीं जा पा रही। देखेंगे इस पे बहुत तनाव आ रहा है, है ना, क्योंकि ये स्किन इसको ना तो फूलने दे रही है ना फैलने दे रही है, और जबरदस्ती ये इसके अंदर ब्लड भरेगा। जैसे अगर मैं इसको खींच रहा हूँ वैसे तो इसमें ब्लड भरेगा तो आपको दर्द होना स्टार्ट होगा, और जब आप रिलेशनशिप बनाएंगे, आगे पीछे करेंगे तो आपको दर्द होगा, दर्द होगा तो आपका प्लेजर एंजॉयमेंट वहीं खराब हो जाएगा। और दूसरा रहता है कि इसकी देखो स्किन होती है, इस स्किन के नीचे सिक्रीशन होते हैं, है ना, यहाँ मोस्टली पसीना आके सिक्रीशन के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, मोस्टली फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। उसके बाद में कटना फटना, दर्द होना, खुजली होना, ये स्वाभाविक है। तो ये प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिलती है। अगर ये ही आराम से पीछे चली जाए, देखो क्या होता है, नॉर्मल इंसान के क्या होता है, ये स्किन होती है है ना, नॉर्मल इंसान के ये स्किन होती है, पर जैसे ही इसकी हाइट बढ़ती है है ना, उत्तेजित अवस्था में होता है, तो ये स्किन क्या हो जाती है, पीछे चल जाती है और इसकी हाइट बढ़ती जाती है, इस तरह से आ जाएगा। अब ये पूरा बड़ा हो गया, नहीं तो ये स्किन इसको क्या करती है, कई बार क्या होता है स्किन थोड़ी सी पीछे जाती है और एक रिंग बना लेती है, यानी यहाँ से एक रिंग बना लेती है, यहाँ से फूला हुआ, बीच में से दबा हुआ, फिर यहाँ से फूला हुआ, उसमें भी आपको दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। तो यानी मतलब जब भी उसको Phimosis डायग्नोसिस होता है या Phimosis होता है तो उसको दर्द होना स्टार्ट हो जाता है, पूरा फूलता भी नहीं है, है ना। अगर जबरदस्ती वो रिलेशनशिप बना लेता है तो इसमें कट फट लग जाते हैं और उसके बाद में दर्द होता है, दस पंद्रह दिन उसको ठीक होने में लगता है, फिर वो बनाता है, फिर कट लग जाते हैं। आखिरकार ये स्किन है, ये फोर स्किन है, ना भी हो तो कोई बड़ी वाली प्रॉब्लम नहीं है। अब आप मुझसे बात करते हैं कि जब इसमें इन्फेक्शन से बचा जा सकता है अगर आपको Phimosis है इसका इलाज करा के, दूसरा आपको रिलेशनशिप के दौरान जो तकलीफ झेलते हैं, और दूसरा इसके देख पूरी लंबाई चौड़ाई भी नहीं आती Phimosis वालों को, है ना, दर्द भी होता है। और सबसे बड़ी है कि रिलेशनशिप क्यों बनाते हैं, प्लेजर के लिए, उनको प्लेजर भी नहीं आता, है ना, क्योंकि दर्द आ जाता है, उनका पार्टनर को भी वो सेटिस्फाई नहीं कर पाते, क्योंकि जैसे ही वो करते हैं ये इसमें आता है तो ये क्या हो जाता है, दर्द करना स्टार्ट कर देता है आपका, आपका माइंड ही डाइवर्ट हो जाएगा। तो यानी प्लेजर में प्रॉब्लम आ जाएगी, दूसरा इसकी लंबाई चौड़ाई में आई जाएगी, बिल्कुल स्किन एक रिंग बना लेगी, है ना, यहाँ की ब्लड सप्लाई रोक देगी, है। दूसरा आपको इसमें इन्फेक्शन हो जाएगा, कई बार तो इस स्किन ये चिपक ही जाती है स्किन, समझिए आप पीछे कर भी नहीं सकते, बिल्कुल चिपक जाती है। और चिपकने के बाद में फिर ये एक तरह से दो स्किन हमारी जैसे कट लग गया, दो स्किन आपस में चिपक जाए तो ये अंदर की स्किन और बाहर की स्किन दोनों ही चिपक जाती है। तो बहुत सा सिंपल सा है कि घरेलू इलाज में अगर आपकी, आप जब नॉर्मल अवस्था में है और आप नहा धो रहे हैं तो उस टाइम आप हल्के हल्के से इसको आगे पीछे करें। जब आगे पीछे करते हैं तो हो रही है तो धीरे धीरे थोड़ी सी लूज होके हो सकता है आपकी खुल जाए, है ना। आप नॉर्मली ऑयल लगा सकते हैं और रोज साफ करना बहुत जरूरी है। आप इसको जब भी नहा रहे हैं अपनी ये नॉर्मल अवस्था में तो पीछे करके इसको साफ करें, क्योंकि पसीने वसीने से इन्फेक्शन हो जाता है और फंगल इन्फेक्शन मोस्टली होता है। तो इस चीज़ का आपको नहीं समझ में आ रहा कि इसका डायग्नोस कैसे करें, हमें Phimosis है या नहीं है, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। बात करने वाले जो फोन नंबर है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, एक वीडियो में मैंने नंबर दे रखा है, उस वीडियो पे जाके आप मेरे नंबर देख सकते हैं। फिर हम बात करें कि कई बार पुरुष को पर्सनल प्रॉब्लम आती है, वो रिलेशनशिप बनाता है तो उसका टाइमिंग बहुत ख़राब होता है, एक दो झटके में ही निकल जाता है। रीजन होता है कि उसके अंदर की नशें खराब होना, है ना, उनको लंबे समय तक प्लेजर नहीं मिल पाता। तो इसके इलाज के लिए मेनश्योर का प्रलोंग कैप्सूल आता है आयुर्वेदिक, है ना, ये एक सप्लीमेंट है आयुर्वेदिक और इसको आप ले सकते हैं सुबह शाम। ये ग्रीन कलर के कैप्सूल आते हैं, मैंने आपको पहले भी बता चुके हैं, इस तरह के कैप्सूल आते हैं और ये सुबह शाम आपको खाना खाने के बाद एक एक लेना है। इसको मेनश्योर को प्रोलोंग को, यानी टाइमिंग प्रोलोंग इसलिए नाम रखा गया टाइमिंग बढ़ाने के लिए, समय बढ़ाने के लिए। तीन चार महीने आपको लगातार ज़रूर खाना होगा और इसको खरीदने के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, सारे ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है वहाँ से आप खरीद सकते हैं और मुझसे बात करके भी आप डायरेक्ट मुझसे भी मंगवा सकते हैं। मैं हूं Mr Shyam, एम्स हॉस्पिटल में। अब हम बात कर रहे थे इसके ट्रीटमेंट की। देखो ट्रीटमेंट में क्या किया जाता है, सिंपल सा किया जाता है, कुछ नहीं है ना। इस स्किन को क्या किया जाता है, आजकल तो ऐसी ऐसी तकनीक आ गई, एक स्टेपलर आता है, है ना, गोल सा स्टेपलर आता है, इसे यहाँ से पहनाया जाता है और वो एक थोड़ा सा घुमाते हैं, कटते ये स्किन, बस सिर्फ स्किन कटती, पर लोगों को डर लगता है अरे साला डैमेज हो गया तो कुछ हो गया तो इसके, अरे बिल्कुल इस स्किन को काट दिया जाता है। एक जनरल सर्जन या यूरोलॉजिस्ट से आप करवा सकते हैं और आपको अगर समझ में नहीं आ रहा तो आप मुझसे बात करके समझ लीजिए, इसके बारे में पूरी जानकारी आप ले सकते हैं। या फिर कैंची से इसको स्किन को हटा देते हैं, जब इसको हटा ही देंगे, है ना, आप ये मान ले सोचिए कि इसको हटा दिया ये लो, है ना, अब स्किन को हटा दिए तो आपको अब इसको लंबा छोटा मोटा होने में कोई दिक्कत नहीं आती। ये सुस गया, ये बढ़ गया, ये चस गया, ये बढ़ गया, है ना, अब इसको कोई दिक्कत नहीं आ रही। और अभी ये स्किन होती तो इसको जाने ही नहीं देती पीछे, बस यही है प्रॉब्लम है। अब इसको नहीं ऑपरेशन कराते हैं, इसमें इन्फेक्शन है, ये चिपक गई, आगे जाके इसमें इन्फेक्शन होके इसमें घाव होना स्टार्ट हो जाते हैं और आप लाइफ में रिलेशनशिप बनाना भी स्टार्ट, और लंबे समय तक घाव रहना, ऐसे इन्फेक्शन होने की वजह से कई बार कैंसर की संभावना तक बढ़ जाती है। तो ये छोटी सी प्रॉब्लम है, पर इसको आपके लिए ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसका है कि आपका अगर नॉर्मल अवस्था में आगे पीछे जा रहा है तो आप ऑयल से मसाज करके देखिए, धीरे धीरे लूज हो जाता तो ठीक है, और नहीं हो रहा है तो फिर आप यूरोलॉजिस्ट को दिखा के इसको छोटा सा कट लगा के इसको निकलवा दीजिए और इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। ये स्किन नहीं होगी तो भी कोई असर नहीं पड़ेगा, ये स्किन होती है तो भी कोई जैसा खास बेनिफिट नहीं होता, है ना। तो इसका ऐसा कुछ ही नहीं है। बहुत से लोग तो नॉर्मली वैसे ही करा देते हैं। हाँ एक चीज और है, इसके ऊपर जब स्किन होती है ना तो ये स्किन अगर हटेगी नहीं और ये चिपकी रहेगी तो आपको प्लेजर भी नहीं आएगा, क्योंकि ऊपर का पार्ट ही तो सेंसिटिव होता है प्लेजर के लिए, है ना। सबसे ज्यादा प्लेजर पॉइंट होता है, कभी टच करके देखना अंगुली से कितना प्लेजर होता है, है ना। और नॉर्मली घर पे इसकी मसाज आपको करनी है तो नारियल के तेल से आप मसाज कर सकते हैं नहाने से पहले, और फिर नहा लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है। मेरे से बात करने का वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता ही दिया है, वहां से आप मुझसे भी बात कर सकते हैं। मैं हूं Mr Shyam, एम्स हॉस्पिटल में।